Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Ankit Jain. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं patent agent exam 2025 के बारे में। Office of cgpdtm, controller general of patent design and trademark ने नोटिफिकेशन निकाला है patent agent exam के लिए। Patent agent exam के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन 8 जुलाई 2024 से स्टार्ट हो चुके हैं और इसमें लास्ट डेट है 8 अगस्त 2024। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं और एलिजिबल हैं तो जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दीजिएगा। लास्ट डेट के भरोसे आपको बिल्कुल भी नहीं रहना है। अब यहां पर बात करें patent agent exam के बारे में तो देखिए इसके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो सेक्शन 126 जो इंडियन पेटेंट एक्ट 1970 का है उसमें दिया गया है। यहां पर मैं ब्रीफ में आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता देता हूं। सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, जो भी कैंडिडेट अप्लाई कर रहा है वो सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए। उसकी एज 21 साल या उससे ज्यादा होनी चाहिए और डिग्री होनी चाहिए साइंस में, इंजीनियरिंग में या टेक्नोलॉजी में। हम यहाँ पर स्पेसिफिकली जो साइंस ग्रेजुएट है उसके बारे में हम बात करेंगे, that means जिन्होंने बीएससी किया है उसके बारे में बात करेंगे, और स्पेसिफिकली यहाँ पर मैं Chemistry ग्रेजुएट के बारे में बात करूंगा कि उनके लिए ये एग्जाम कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। I am sure कि अगर आप अभी बीएससी Chemistry या एमएससी Chemistry कर रहे होंगे, आपने इस एग्जाम के बारे में नहीं सुना होगा। इस एग्जाम के बारे में बहुत ही कम Chemistry ग्रेजुएट को पता होता है। आने वाले समय में इसकी क्या इंपॉर्टेंस होगी उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो देखिए सबसे पहले बहुत ही ब्रीफ में मैं यहां पर आपको बताऊंगा, ज्यादा डिटेल में नहीं बता रहा हूं। ब्रीफ में अगर मैं कहूं कि आपके मन में एक डाउट होगा कि सर इस एग्जाम की Chemistry ग्रेजुएट के लिए क्या इंपॉर्टेंस है, तो देखिए जितनी भी फार्मास्यूटिकल कंपनी होती है, जितनी भी केमिकल कंपनीज हैं, उन सभी में अगर कोई भी इनोवेशन होता है, कोई भी इन्वेंशन होता है और कंपनी चाहती है कि मैं इस इन्वेंशन का पेटेंट फाइल करूं, तो देखिए जब भी कोई इन्वेंशन होगा उसे समझने के लिए अगर कोई भी फार्मास्यूटिकल फील्ड से रिलेटेड इन्वेंशन है या केमिकल फील्ड से रिलेटेड इन्वेंशन है, तो उस इन्वेंशन की टेक्नोलॉजी को कौन समझेगा? एक Chemistry ग्रेजुएट समझेगा। तो यहां पर इंपॉर्टेंट हो जाती है आपकी Chemistry की समझ या फिर आपकी Chemistry की डिग्री। अब उस इन्वेंशन को आपको ड्राफ्ट करना है, आपको उसका पेटेंट ड्राफ्ट करना है। तो ये पेटेंट ड्राफ्टिंग में आपको किस तरह से ड्राफ्ट करना है, कौन-कौन सी बातें आपको ध्यान में रखनी है, कैसे आपको ड्राफ्ट करना है जिससे कि आपका जो इन्वेंशन है वो पूरी तरीके से प्रोटेक्ट हो जाए, इसके लिए आपको पेटेंट और पेटेंट से रिलेटेड रूल्स की समझ होनी चाहिए। तो इसीलिए ये कहते हैं कि ये जो फील्ड है उसमें टेक्नो लीगल फील्ड है, आपको टेक्नोलॉजी की भी समझ होनी चाहिए और आपको लीगल जो पर्सपेक्टिव है उसकी भी समझ होनी चाहिए। तो यही रोल होता है एक patent agent का। और यहां पर अगर आप स्पेसिफिकली Chemistry ग्रेजुएट हैं तो आपकी इंपॉर्टेंस इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि जितनी भी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं एग्रोकेमिकल कंपनीज हैं, इसके अलावा जितनी केमिकल कंपनीज हैं, जितनी स्पेशलिटी केमिकल से रिलेटेड कंपनी है, फाइन केमिकल से रिलेटेड कंपनी है, जो कि Chemistry से रिलेटेड इन्वेंशंस पर पेटेंट फाइल करती है, उन सभी जगह पर Chemistry graduates जिनके पास Indian Patent agent या पेटेंट से रिलेटेड कोई भी डिप्लोमा है, उनकी रिक्वायरमेंट लगातार बढ़ रही है। तो इसीलिए ये एग्जाम आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अभी तक जो Chemistry graduates हैं उनको इसके बारे में इतनी ज़्यादा अवेयरनेस नहीं है। तो अगर आप भी एक ऐसी जॉब करना चाहते हैं जिसमें आप Chemistry से जुड़े रहें, साथ ही पेटेंट में भी अगर आपको इंटरेस्ट है, तो आपके लिए Patent agent exam 2025 एक बहुत ही Important एग्जाम हो सकता है। अगर आप अभी बीएससी Chemistry पास आउट कर चुके हैं या अभी आप एमएससी Chemistry कर रहे हैं, तो जरूर आप इस एग्जाम के बारे में और भी डिटेल में पढ़िए, गूगल करिए, समझिए कि ये क्या होता है। मैंने भी कुछ Patent agent एग्जाम के बारे में वीडियोस बनाए हैं जिसमें मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया कि कैसे एक Chemistry बैकग्राउंड से होने के बाद मैंने इस Patent agent एग्जाम को क्लियर किया था। उन वीडियोस को भी देखिए और थोड़ा एक दो दिन का आप समय दीजिए अपने आप को, और अगर आपको लगता है कि मुझे भी इस एग्जाम में अपीयर होना चाहिए तो आप इस एग्जाम के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर एग्जाम के पैटर्न के बारे में। यहाँ पर एक बात और भी क्लियर कर दूं, बहुत सारे बच्चों के मन में अभी ये डाउट होगा कि क्या ये कोई गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी है। तो देखिए, इसका स्ट्रेट आंसर है नो, ये कोई गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी के लिए नोटिफिकेशन नहीं आया है। इस एग्जाम को क्लियर करने के बाद आपको कोई भी गवर्नमेंट जॉब ऑफर नहीं होगी। कई सारे बच्चे Patent agent और patent examiner दोनों में कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि दोनों के लिए जो नोटिफिकेशन है वो ऑफिस ऑफ cgpdtm की तरफ से आता है। तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। ये जो Patent agent एग्जाम के लिए अभी नोटिफिकेशन निकला है, इसमें आपको डायरेक्ट जॉब ऑफर नहीं होती है। अगर आप इस एग्जाम को क्लियर करते हैं तो आप एक Indian Patent agent बन जाते हैं। आपका जो नाम है वो Indian Patent agent के रजिस्टर में दर्ज हो जाता है। अगर आगे चलकर किसी कंपनी में कोई वैकेंसी आती है जिसमें कि उनको science graduate, specifically chemistry post graduate चाहिए और उनको Indian Patent agent भी चाहिए, तो वहां पर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये इस एग्जाम की इंपॉर्टेंस है। इसके अलावा अगर आप Indian Patent agent हैं तो आपको कई सारे राइट्स मिलते हैं। अगर आप पेटेंट की फील्ड में आगे चलकर काम करते हैं तो आपको काफी ज्यादा बेनिफिट होगा Indian Patent agent का, Indian Patent agent बनने का। तो यही इस एग्जाम की खास बात है। तो कोई भी डायरेक्ट गवर्नमेंट जॉब नहीं है।
patent examiner की जो वैकेंसी आती है हाल ही में, जिसका रिजल्ट भी आया है, वहां पर आपको डायरेक्ट जॉब ऑफर होती है, लेकिन patent agent exam क्लियर करने के बाद आपको कोई डायरेक्ट जॉब यहां पर ऑफर नहीं होने वाली है। इसे आप इस तरह से कह सकते हैं कि जैसे आप बीएससी करते हैं आपको डिग्री मिलती है, वैसे ही यहां पर आप अगर patent agent exam क्लियर कर लेंगे तो आप रजिस्टर्ड Indian Patent agent बन जाएंगे। अब बात करेंगे एग्जाम पैटर्न की, तो देखिए यहां पर पहले तो आपका पेपर होता है जिसकी डेट ऑलरेडी आ चुकी है, 5 जनवरी 2025 यहाँ पर डेट है, संडे के दिन। तो दो पेपर होंगे आपका। जो पहला पेपर होगा वो होगा एमसीक्यू टाइप, 100 मार्क्स का ये पेपर होगा, 2 आवर इसकी ड्यूरेशन रहेगी। 5 जनवरी 2025 को ये पेपर होगा और उसी दिन आपका एक और पेपर होगा, पेपर 2, जो कि डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा, 100 मार्क्स का होगा और इसकी ड्यूरेशन होगी 3 आवर्स। तो पेपर 1 आपका एमसीक्यू है और पेपर 2 आपका डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा। अब यहां पर जो कैंडिडेट पेपर 1 और पेपर 2 में मिनिमम 50 मार्क्स लेकर आएगा इंडिविजुअली, पेपर 1 में भी आपको 100 में से 50 मार्क्स लेकर आने हैं, पेपर 2 में भी आपको 100 में से मिनिमम 50 मार्क्स लेकर आने हैं, तो ही आप अगली स्टेज पर जा सकते हैं। अगली स्टेज कौन सी है? वाइवा की। तो अगर कोई कैंडिडेट पेपर 1 में 100 में से 99 मार्क्स लेकर आता है और पेपर 2 में अगर उसके 49 मार्क्स हैं तो वो वाइवा के लिए एलिजिबल नहीं होगा। इंडिविजुअली आपको दोनों ही पेपर में मिनिमम 50% मार्क्स लेकर आने हैं। अब जो वाइवा होता है वो जो भी सक्सेसफुल कैंडिडेट होंगे पेपर 1 और पेपर 2 से, उनका होगा वाइवा। वाइवा होता है आपका 50 मार्क्स का। और जो फाइनल सिलेक्शन होता है, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज है, ध्यान से आप सुनिएगा कि जो फाइनल सिलेक्शन होता है वो वही कैंडिडेट फाइनल सिलेक्शन होगा जिसका जिसके की 250 में से मिनिमम 60% मार्क्स होंगे। दैट मीन्स 250 में से जिस कैंडिडेट के मिनिमम 150 मार्क्स या उससे ज्यादा होंगे वो रजिस्टर्ड Indian Patent agent बन जाएंगे। तो यहां पर सीधी सी बात है कि पेपर 1 और पेपर 2 में आपको जितना हो सके अच्छे से अच्छा स्कोर करना है, जिससे कि वाइवा के ऊपर आपकी जो डिपेंडेंसी है वो कम हो जाए। क्योंकि अगर आप पेपर 1 या पेपर 2 में 50 मार्क्स ही लेकर आते हैं तो वाइवा में 50 में से 50 मार्क्स लाना इम्पॉसिबल होगा। तो जब मैंने भी इस एग्जाम को दिया था तो पेपर 1 में मैंने 100 में से 72 या 73 मेरे मार्क्स आए थे और पेपर 2 में लगभग 60 मार्क्स आए थे। तो काफ़ी ईजी हो जाता है, आप जब वाइवा में जाते हो आपके ऊपर बिल्कुल भी प्रेशर नहीं होता है। तो टोटल आपको 250 में से मिनिमम 150 या उससे अगर आप ज़्यादा मार्क्स लेकर आते हैं कंबाइंड, तो आप रजिस्टर्ड Indian Patent agent बन जाएंगे। अब यहाँ पर अगर हम बात करें एग्जाम सेंटर की, तो देखिए 13 लोकेशंस हैं जो कि इस समय आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं जहां पर ये एग्जाम होगा। और इस एग्जाम का जो सिलेबस है वो है patent act 1970, patent rules 2000, 2003, the Design Act 2000 and the Design Rule 2001 and matters related to the IP jurisprudence. तो देखिए यहाँ पर जो एग्ज़ाम का पैटर्न है, एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उसमें Chemistry का दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं होगा। अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं Chemistry ग्रेजुएट के लिए, अगर आप किसी और भी दूसरी सब्जेक्ट से हैं, आप बायोटेक्नोलॉजी से हैं, आप माइक्रोबायोलॉजी से हैं, तो यहाँ पर आपको सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। यहाँ पर कंप्लीटली आपका जो पेपर वन होगा एमसीक्यू टाइप, उसमें आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे पेटेंट एक्ट के, पेटेंट रूल्स के, डिजाइन एक्ट के और जो आईपी रिलेटेड जो कोई भी ट्रेंडिंग टॉपिक हो गए उससे रिलेटेड। Chemistry आपसे बिल्कुल नहीं पूछी जाएगी। और जो पेपर टू होता है उसमें आपसे जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो ड्राफ्टिंग के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पेटेंट को ड्राफ्ट करना आपको सीखना होगा। साथ ही यहाँ पर आपको जो पेटेंट एक्ट है उससे रिलेटेड डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और उसके बाद जो वाइवा होगा उसमें भी आपको कंप्लीटली पेटेंट से रिलेटेड ही पूछा जाता है। कुछ बातें वहां पर आपको आपकी जो सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड पूछ सकते हैं, लेकिन वहां पर भी उसे पेटेंट एक्ट के साथ लिंक किया जाएगा। तो इन ऑल इन ऑल अगर मैं कहूं तो यहाँ पर ये जो एग्जाम होता है उसमें पेटेंट एक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं। इस बार यहाँ पर डिजाइन एक्ट को भी और डिजाइन रूल को भी इंक्लूड किया गया है सिलेबस में। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं, तो आप ऑनलाइन एप्लीकेशन इसके लिए कर सकते हैं। मैंने डेट आपको बता दी, 8 जुलाई 2024 से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हुए हैं, जो कि 8 अगस्त 2024 तक चलेंगे। आपका जो एग्जाम होगा वो 5 जनवरी 2025 को होगा। उसके बाद उस एग्जाम में जो भी सक्सेसफुल कैंडिडेट होंगे उन्हें वाइवा के लिए बुलाया जाएगा और उसके बाद आपकी फाइनल जो है वो मेरिट लिस्ट निकलेगी कि कौन-कौन कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने कि 250 जो मार्क्स का पेपर होते हैं, पेपर वन, पेपर टू और वाइवा को मिलाकर 250 मार्क्स के होते हैं, उसमें से मिनिमम जिसके 150 या उससे ज़्यादा मार्क्स होंगे वो candidate registered Indian patent agent बन जाएंगे। उसके बाद आपको registration करना होता है patent agent के लिए। तो यहाँ पर जो फीस है इस एग्जाम में अगर आप अपियर होना चाहते हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन जब आप करेंगे तो आपको इसके लिए सोलह सौ रुपये देने होंगे। तो सारी डिटेल I think इस वीडियो में मैंने कवर कर ली है। मैं खुद भी एक रजिस्टर्ड Indian Patent Agent हूं और अगर मैंने कैसे इस एग्जाम को क्लियर किया उसके लिए भी मैंने कुछ वीडियोस बनाए हैं, उन वीडियो को आप जरूर देखिएगा। अगर आपको लगता है कि मैं एक Chemistry ग्रेजुएट हूं और मुझे आगे चलकर पेटेंट की फील्ड में काम करना है तो आपके लिए ये एक बहुत ही अच्छा स्टार्टिंग पॉइंट है। इस एग्जाम को क्लियर करने के बाद आप पेटेंट की फील्ड में अपॉर्चुनिटी के लिए सर्च कर सकते हैं। अगेन रिपीट कर रहा हूं, patent agent exam कोई भी डायरेक्ट गवर्नमेंट जॉब आपको नहीं देता है। यहां पर केवल आपको एक registration होता है आपका as a Indian patent agent. ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इस वीडियो को आप अपने जो Chemistry फ्रेंड्स हैं, Chemistry graduates हैं, उन्हें ज़रूर शेयर कीजिएगा। साथ ही मैं यहाँ पर बार बार Chemistry के लिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं स्पेसिफिकली Chemistry से रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ। अगर आपने और भी किसी दूसरे सब्जेक्ट से बीएससी किया है या एमएससी आप कर रहे हैं तब भी आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं।